Yes, welcome to all, स्वागत है आप सभी का आर एस सर यूट्यूब चैनल पे। और हम आ चुके हैं अभी लाइव सिलेक्शन बैच की एक और इंटरेस्टिंग क्लास में। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, यानी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक रहेगा प्रोजेक्टाइल मोशन, जिसकी बात अपन यहाँ पे करने वाले हैं। अगर अपन बात करते हैं सिलेक्शन बैच के लेक्चर नंबर की, तो सिलेक्शन बैच का लेक्चर नंबर ये रहेगा आपका 18। पहले के अगर 17 लेक्चर में से कोई भी लेक्चर आपने मिस किया है, टॉपिक डालो, टाइटल लगाओ और सर्च करो, ठीक है। जो भी आपने, जैसे मान लो 2D में आपने मोशन में मिस कर दिया, सर्कुलर मोशन में, या 1D में आपने मिस किया, या वेक्टर में मिस किया, तो सिलेक्शन बैच वेक्टर क्वांटिटी या वेक्टर बाई आर एस लगाओ, मिल जाएगा, सर्च कर लो। वैसे पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने सिलेक्शन बैच की, और ये प्लेलिस्ट जब बनेगी ना, धमाका हो जाएगा। और शुरुआत अभी हो चुकी है। सिलेक्शन बैच की जो हमारी प्ले, प्लेलिस्ट है वो सर्चिंग में आ रही है ऊपर से ऊपर, ठीक है। इसका लेक्चर नंबर 18 है और प्रोजेक्टाइल मोशन का पार्ट 1, यानी प्रोजेक्टाइल मोशन की दो क्लासें होगी, आज इसका पार्ट 1 होगा और कल इसका पार्ट 2 हो जाएगा आपका। तो आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले जो बच्चे क्लास में आ चुके हैं, एक बार लगा दीजिए लाइक बटन पे अपनी परसेंट, और क्लास को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास फटाफट से, और क्लास को शेयर करके आ जाइए क्लास में। स्टार्ट करते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, बहुत ही इंटरेस्टिंग आपका टॉपिक जिसके रिगार्डिंग अपन यहाँ पे बात करने वाले हैं। ये प्रोजेक्टाइल मोशन कहां पे क्या कैसे प्रोजेक्ट किया जा रहा है ऑब्जेक्ट को, हाइट पे कैसे इसके कंपोनेंट चेंज होंगे, सब कुछ अपन विजुअल इफेक्ट के साथ में देखेंगे। कहां पे मैक्सिमम हाइट पे क्या होगा, कैसे ऑब्जेक्ट आगे बढ़ेगा, आपका टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा, रेंज क्या होगा, हाइट क्या होगा, कंपोनेंट क्या होंगे, सब कुछ विजुअल इफेक्ट के साथ एक एक पॉइंट पे फोकस करेंगे, एक एक कंसेप्ट क्लियर करेंगे। उससे पहले जिन बच्चों को मेरी क्लास के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन नहीं है, क्लास का टाइम टेबल नहीं पता है, वो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और मैं अक्सर ये चीजें इसलिए बताया करता हूं क्योंकि इन्हीं के लिए बच्चे कॉल करते हैं, इन्हीं की वजह से बच्चे परेशान हो जाते हैं। सर आपकी क्लासों का टाइम शेड्यूल नहीं पता है, तो मैं बता दूं मेरी पहली क्लास मॉक टेस्ट की होती है सुबह 8 बजे अनअकैडमी पर, स्पेशल क्लास में सुबह 8 बजे कंप्लीट 1500, 1600, 1600 प्लस बच्चे लाइव होते हैं। स्पेशल क्लास है, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, सभी बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी मेरी डीपीपी की सीरीज होती है 10-20 पे अनअकैडमी वॉरियर्स पे होती है, अभी फिनिश करवाया मैंने, डेली प्रैक्टिस होती है इस टॉपिक इसी क्लास में। तीसरा सिलेक्शन बैच आपका जो क्लास अभी हो रही है आर एस सर यूट्यूब चैनल पे। और चौथा क्लास है ये प्रैक्टिस प्लस की क्लास है, 12:30 प्लस की क्लास अनअकैडमी प्लस पे।
पांचवी क्लास आपका कॉन्सेप्चुअल प्लस क्लास दो बजे, ये कॉन्सेप्ट क्लास है प्लस की अनअकैडमी प्लस पे। छठवीं क्लास है बेटा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन सीरीज जो चार बजे होती है, ये भी अनअकैडमी की स्पेशल क्लास है, ये क्लास भी कोई भी बच्चा ज्वाइन कर सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और नंबर सात हमारी last class topic wise revision शाम को छह बजे और अनअकैडमी पे स्पेशल क्लास में। और यहां पर अपने अभी टारगेट करके रखे हुए ट्वेल्थ के टॉपिक, सारे ट्वेल्थ के टॉपिक यहां पे अपन रिवीजन कर रहे हैं शाम को छह बजे वाली क्लास में। तो उम्मीद करता हूं कि ये टाइम टेबल सभी बच्चों को मिल गया होगा। टाइम टेबल से आगे बढ़ के बात करते हैं तो टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये आपका जो कॉन्सेप्ट आप देख रहे होंगे, अब अपन इस कॉन्सेप्ट को, प्रोजेक्टाइल मोशन को स्टार्ट करते हैं अपने कॉन्सेप्ट के साथ में। सभी बच्चे तैयार है बेटा? जय हिंद, नमस्ते। DPP daily practice paper Unacademy warriors पे डेली सुबह दस बीस पे, मंडे टू फ्राइडे होता है क्लास, ठीक है? देख लेना, क्लास के बाद में जाके सब्सक्राइब कर लेना अनअकैडमी वॉरियर्स यूट्यूब चैनल को। चलो सबसे पहले बात करते हैं आज का कॉन्सेप्ट हमारा कि प्रोजेक्टाइल मोशन, ये 2D का मोशन है, एक प्लेन का मोशन है, एक समतल का मोशन है। जरा आराम से इसको फील करने की कोशिश करिएगा, समझते हैं क्या लिखा हुआ है। इस प्रकार की गति में वस्तु एक प्लेन में, एक समतल में गति करती है। समतल का मतलब दो अक्ष आगे और दोनों अक्षों के बीच में बनने वाला प्लेन हो गया, एक तल हो गया, और उसी तल की बात अपन यहाँ पे कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं, जो बिलियर्ड टेबल है, ये टेबल आपको नजर आ रही होगी, इस टेबल में जब ये बॉल जाके हिट कर रही है तो ये जो बाकी बॉल्स है ना, वो उस प्लेन में उसी टेबल पे इधर उधर से भाग रही है या गति कर रही है, मोशन कर रही है। यहां से इसको हिट किया गया, इस बॉल को ये हिट करता है और उसके बाद में चारों तरफ उस टेबल पे बिखर जाती है। तो ये जो बिलियर्ड टेबल है उस पर गतिशील जो बॉल है, गेंद है, उसकी मोशन है वो एक प्लेन में, एक तल में मोशन को यानी टू डी मोशन को रिप्रेजेंट करता है आपका। तो एक तल में होने वाली गति है, ठीक है। सर्कुलर मोशन भी उसी का एग्जाम्पल है और प्रोजेक्टाइल मोशन भी उसी का एग्जाम्पल है। लेकिन अब आप कहोगे सर ये प्रोजेक्टाइल मोशन थोड़ा ना हो गया, ये तो एक प्लेन में गति हो रही है। तो अभी आपके सवाल का जवाब अभी मिलेगा तुरंत से। यहां पे देखो मैं क्या बता रहा हूं कि जो टू डी मोशन होता है, जो द्विविमीय गति होती है, वो दो प्रकार की होती है। There are two types of two D motion. Number one अपन बात करते हैं प्रक्षेपीय गति, प्रोजेक्टाइल मोशन, और नंबर टू पे अपन बात करते हैं वृत्तीय गति यानी सर्कुलर मोशन। लेकिन हमने इसका उल्टा कर दिया है, हमने सर्कुलर मोशन ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। अगर आप ये लेक्चर मिस कर चुके हैं तो लिखिए selection batch circular motion by R S sir, तुरंत टॉपिक क्लास आपके सामने आ जाएगी सीरियल से। और हमारी यही विशेषता है कि हम जो भी काम आपको करेंगे एक शेड्यूल से, एक सिस्टम से, एक मैनेज करके देंगे काम, ताकि वो सदियों तक फिर भी बढ़ा रहे। समझ रहे हो? मिशन 2019 पार्ट 1 आज भी बयासी तिरासी लाख वॉच मिनट का आपका वॉच टाइम लेके बैठा है और उससे कई गुना हंड्रेड टाइम्स ये जो प्लेलिस्ट तैयार कर रहा हूं ना, वो आग लगाएगी पूरे यूट्यूब पे। तो इसके लिए हम मेहनत कर रहे हैं, बस धीरे धीरे चल रहे हैं, लेकिन एक तगड़ा प्लेटफॉर्म तैयार हो जाएगा यहां पर आपकी इस प्लेलिस्ट में। तो अगर आपने वो क्लास मिस कर दिया है तो उसको सर्च कर लीजिएगा, circular motion selection batch by R S sir. आज हम बात कर रहे हैं प्रोजेक्टाइल मोशन यानी प्रक्षेपीय गति की। तो प्रोजेक्टाइल मोशन या प्रक्षेपीय गति में क्या पढ़ना है हमें, उसको समझते हैं, जरा ध्यान दीजिए। प्रक्षेपीय गति का introduction, introduction of projectile motion. अब इंट्रोडक्शन में ये प्रोजेक्टाइल मोशन होता कैसे है, कितने प्रकार का होता है, कितने टाइप्स का होता है, इसको कैसे समझें। तो बेटा इसके लिए मैं क्या करना है, जो इंट्रोडक्शन है उसमें कि कोई ऑब्जेक्ट है उसको यहां से एक पॉइंट से अगर थ्रो किया जाता है, अगर किसी एंगल पे प्रोजेक्ट किया जाता है, फेंका जाता है, तो वह मोशन अंडर ग्रेविटी, गुरुत्व के अधीन गति करता हुआ कुछ दूरी पे जाके गिरता है। उस दौरान उसके वेलोसिटी के क्या कंपोनेंट है, उसने कितना टाइम लिया हवा में रहने के लिए, उसका रेंज क्या है, उसका हाइट क्या है, ये सारे पॉइंट जब मिला लिए जाते हैं तो वो कंप्लीट बनता है हमारा एक प्रोजेक्टाइल मोशन यानी प्रक्षेपिक गति। तो प्रोजेक्टाइल मोशन को इंट्रोड्यूस करने के लिए टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन आपको पता होनी चाहिए। और टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन के लिए सबसे पहले अपन यहां पे बात करते हैं प्रक्षेपे की, यानी प्रक्षेपे क्या है, उसके बाद में इसके एग्जाम्पल देखेंगे, इसके टाइप समझेंगे। तो पहले अपन प्रोजेक्टाइल की बात कर लेते हैं, प्रक्षेपे की बात कर लेते हैं कि प्रक्षेपे क्या होता है। ध्यान दीजिए, इस लाइन पे एक बार फोकस करिएगा, शायद आपको प्रैक्टिकली ये चीज आपके दिमाग में स्कैन हो, याद रहे आपको परमानेंट वैलिडिटी के साथ। जरा ध्यान दीजिए क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। एक वस्तु जो बिना ईंधन की खपत के, बिना फ्यूल को खर्च किए, बिना ईंधन की खपत के सिर्फ गुरुत्व के प्रभाव में मोशन अंडर ग्रेविटी में वायुमंडल में गति करती है, प्रक्षेपे कहलाती है या प्रोजेक्टाइल कहलाती है। सर बहुत ज्यादा कुछ इस डेफिनेशन से कोई सवाल बनेगा नहीं, बस एक अंडरस्टैंडिंग है। लेकिन सवाल कहां से बनेगा? सवाल बनेगा इसके एग्जाम्पल से कि प्रोजेक्टाइल जो डिफाइन करने की कोशिश की जा रही है, मोशन अंडर ग्रेविटी को एक्सप्लेन करने की कोशिश की जा रही है, वो क्लियर होगा आपके इसके एग्जाम्पल से। और एग्जाम्पल आप यहां पे देख पा रहे होंगे, एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर है। एग्जाम्पल दिया पहला, ध्यान दीजिए क्या एग्जाम्पल, इसको समझिए जरा ध्यान से। पहला एग्जाम्पल आपका आपकी स्क्रीन पर है, क्षितिज दिशा में उड़ते हुए हवाई जहाज से गिराया गया बम। यानी यह कहा जा रहा है यहां से आपको कि क्षितिज दिशा में उड़ता हुआ कोई हवाई जहाज है, अगर वो बम गिराता है तो वो बम सीधा, ये तो है नहीं कि वो मतलब मस्ती करने के लिए उसको गिरा रहे हैं। मान लो सामने जो आपका आतंकवादी हैं, टेररिस्ट छुपे हैं या उनका कोई ठिकाना है, उस पर बम गिराना है, तो जब उसको वहाँ से रिलीज किया जाता है उस बम को, तो वो सीधा आके आपका जो टारगेट है उसको हिट करता है, टारगेट पे आके टकराएगा। तो जब उसको गिराया जा रहा है तो वो जो बम नीचे आके टारगेट को हिट करेगा, वो मोशन भी आपका प्रोजेक्टाइल मोशन होगा। हाँ, वो कौन से प्रकार का प्रोजेक्टाइल मोशन होगा उसकी बात मैं जस्ट आगे वाली स्लाइड में करने वाला हूं, तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, लेकिन इतना समझिए कि हाँ, ये जो हवा में उड़ता जो आपका वायुयान है, हवाई जहाज है, ये जो बम रिलीज कर रहा है ये प्रोजेक्टाइल मोशन आपका कर रहा है, यानी ये प्रक्षेपीय गति आपकी कर रहा है। समझ में आ रहा है बेटा? यहां से ये प्रोजेक्टाइल मोशन करता हुआ आगे बढ़ रहा है। क्लियर बेटा? मतलब ये प्रोजेक्टाइल मोशन के साथ में आगे बढ़ रहा है। ओके, चलो अब दूसरा एग्जांपल देखिए। नंबर टू आपका जो एग्जांपल है वो है बंदूक से दागे गई गोली। जब बुलेट फायर किया जाता है गन से, तो जब जाके हिट करता है टारगेट को, तो वो बेटा बिल्कुल स्ट्रेट टारगेट को जाके हिट नहीं करता है। अगर टारगेट पे आप टारगेट को अचीव करके वहां पे फायर करोगे तो बुलेट नीचे जाके गिरेगा, बुलेट टारगेट से ऊपर फायर होती है तब जाके वो टारगेट को हिट करती है। मान लीजिए एग्जांपल के लिए टारगेट आपका यहां पर है, तो जब आपने बुलेट फायर किया है तो वो बुलेट फायर इस एंगल पे नहीं होता है, अगर इस एंगल पे होगा तो बुलेट नीचे चला जाएगा, वो अलग एंगल पे होता है जो यहां आके टकराता है फिर। ठीक है, अभी बात कर लेंगे हम आगे, टेंशन ना लो। ये हो गया आपका दूसरा एग्जाम्पल, यानी ये भी प्रोजेक्टाइल मोशन का ही आपका एग्जाम्पल यहां पर आपको दिया गया है। उसके बाद में देखिए तीसरा एग्जाम्पल देखिए, धनुष से चलाया गया तीर, an arrow release from a bow. ये धनुष आपको नजर आ रहा है, धनुर्धारी यहाँ पे खड़ा देख रहे होंगे आप, ठीक है। और इसने एक तीर को, यानी इस धनुष से एक तीर को रिलीज किया, एरो को रिलीज किया, तो वो जाके कहां पे टकरा रहा है, वो जाके यहां पे टकरा रहा है। ये कौन सा मोशन कर रहा है? ये प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहा है। समझ में आ रहा है बेटा यहां से? ये प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहा है, यानी ये तीनों एग्जाम्पल मैंने प्रोजेक्टाइल मोशन के आपको दिए हैं, ठीक है बेटा, ठीक है। ये आपका प्रोजेक्टाइल मोशन के तीनों एग्जाम्पल हो गए। अब उन तीनों एग्जाम्पल को समझने के लिए मैं टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन पे आपको लेके आता हूं, यानी प्रक्षेपी गति के प्रकार पे आपको लेके आता हूं। और यहां पे बहुत तगड़े सवाल बनेंगे, आपके दिमाग में जो बहुत सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो उसी दौर में सबसे पहले टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन में पहला आपका टाइप्स है बेटा तिर्यक प्रक्षेपी गति, यानी तिर्यक प्रक्षेपी गति जिसके रिगार्डिंग अपन बात कर रहे हैं। एक बॉलर बॉल फेंक रहा है, एक बैट्समैन है जो उस बॉल को हिट करता है, तो बॉल जाके गिर रही है, ऊपर की तरफ गई है और वो बाउंड्री के बाहर जाके गिरेगी तो बेस्ट रहेगा, तो बॉल जाके सीधा गिर रही है आगे की तरफ। तो ये जो प्रकार का मोशन है, हम किसी ऑब्जेक्ट को किसी एंगल पे ऐसे फेंकते हैं तो आगे जाके जहां पे गिरेगा, जहां पे जाके गिरेगा, ये जो मोशन उसने कवर किया है ये मोशन होता आपका प्रोजेक्टाइल मोशन। लेकिन प्रोजेक्टाइल मोशन में कौन सा? तिर्यक प्रक्षेपी गति।
तिर्यक प्रक्षेप्य गति होती है। ये अगर किसी बॉल को यहाँ पे हिट करता है तो ये बॉल जब आगे की ओर बढ़ रही है तो ये जिस एंगल पे इसको रिलीज किया गया था यहाँ पे, वो सीधा यहाँ पे आके यहाँ पे टकराएगी। तो ये जो मोशन है आपका एक्स अक्ष और वाई अक्ष, यानी एक्स वाई तल में जो गति हो रही है, ये एक प्रक्षेप्य गति का एग्जाम्पल है। एक बार सभी बच्चों से कमेंट सेक्शन में जय हिंद चाहूंगा, और जो मैं चीज बता रहा हूं एक एक पॉइंट आपका क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा, कमेंट में जरूर से बता दीजिएगा, ठीक है। यस, इसको जरा ध्यान दीजिएगा। ये आपका पहला पॉइंट है जिसके रिगार्डिंग अपन बात कर रहे हैं, पहला पॉइंट आपका। दूसरा प्रकार देखिए, नंबर टू टाइप्स आपका देखिए प्रोजेक्टाइल मोशन का, क्षैतिज प्रक्षेप्य गति, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन। बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। प्रोजेक्टाइल मोशन तो है प्लेन से बम गिराना, लेकिन प्लेन से बम गिराना कौन सा प्रोजेक्टाइल मोशन है, क्योंकि टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ रहे हैं। जैसा आपने अभी देखा पहला वाला तिर्यक प्रक्षेप्य गति, तो जनरल हम जो प्रक्षेप्य गति करते हैं, ऑब्जेक्ट को फेंकते हैं वो आगे जाके गिरता है, वो तिर्यक प्रक्षेप्य गति होता है आपका। ए, मतलब ये, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये जो स्थिति आपको देख रहे हो, इस स्थिति के अकॉर्डिंग अगर कोई मोशन हो रहा है तो वो तिर्यक प्रक्षेप्य गति है, प्रोजेक्टाइल मोशन है। अगर अपन बात करते हैं क्षैतिज की, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन की, तो बेटा उसमें ये जैसे ये हवाई जहाज है, यहां से इसने एक बम गिराया और ये बम सीधा यहां से यहां आके इस टैंक को, जो दुश्मन का टैंक है मान लो यहाँ पे, इस पे आके गिरता है। तो ये आपका, ये एक्स एक्स देख रहे होंगे आप, ये आपका नेगेटिव वाई एक्स, समझ जाना कहानी इसकी, ये आपका नेगेटिव वाई एक्स है। तो जब ये इस पे आके टकरा रहा है तो ये वाला जो मोशन है ये कहलाता आपका हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन, यानी ऊपर से ऑब्जेक्ट को रिलीज किया गया है, तो अब ऑब्जेक्ट ऊपर नहीं जाएगा, ऑब्जेक्ट जहां से रिलीज किया गया है उससे नीचे जाएगा। तो इस प्रकार का जो मोशन होगा वो होगा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन, यानी ऑब्जेक्ट को जब रिलीज किया गया तो वह इसकी तरह, अगर मैं बात करता हूं इसकी तरह ऊपर नहीं जाएगा, वो यहां पे जहां से रिलीज करेंगे उससे डायरेक्ट नीचे की तरफ आएगा, सीधा जाके जो आपका जिस पे आपने टारगेट किया उसको जाके हिट करेगा। ये आपका projectile motion number two. Doubt clear बेटा? यस, शाबाश, वेरी गुड बेटा, जय हिंद, नमस्ते, नमस्ते बेटा, वेरी गुड। अब आ जाओ तीसरा टाइप आपका, जो बहुत ही कम देखने को मिलता है, आपको इसके कोई सवाल मिलेंगे नहीं, वैसे आपके लेवल पे इसके सवाल आते नहीं है। तीसरा आपका टाइप है नत समतल पर प्रक्षेप्य गति, यानी projectile motion on a inclined plane. Inclined plane पे प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है, projectile motion on an inclined plane. बेटा फिजिक्स की क्लास कब होती है? ठीक है बेटा, फिजिक्स की क्लास, इस क्लास को शुरुआत में देखो, इसीलिए मुझे बार बार ये कमेंट देखने को मिलता है, तब मैं टाइम टेबल आपको बताता हूं। इस क्लास की शुरुआत में मैंने कंप्लीट टाइम डिस्कस किया है मेरी सारी क्लासों का, लगभग दस घंटे की क्लासें होती है मेरी पर डे की, देख लेना एक बार, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कौन सी क्लास कब मिलती है। बार बार कितने बच्चों को बताऊं मैं यार, ठीक है, यस। तो ये जो आपका प्रोजेक्टाइल मोशन है तीसरा, Projectile motion on an inclined plane. समझिए, ये जो प्लेन यहाँ पर आपको नजर आता है, इस प्लेन को हमने थीटा एंगल पे ऊपर उठा दिया है, यानी ये जो प्लेन था वो यहाँ पे नहीं है, वो थीटा एंगल पे ऊपर उठ चुका है। ये आप देख रहे होंगे, ये आपका जो प्लेन था वो थीटा एंगल पे ऊपर की तरफ उठ के आ गया है। ये मान लो आपका ओरिजिन है और ये आपका एक्स एक्स है। यहाँ पे कोई बंदा खड़ा है और ये बंदा यहाँ से कोई तस्तरी फेंक रहा है, इस प्रकार से कोई रिंग फेंक रहा है और ये रिंग यहाँ से घूमता हुआ घूमता हुआ यहाँ आके टकरा रहा है। अगर ये यहाँ पे आके गिरता तो हम इसको आपका तिर्यक प्रक्षेप्य गति कहते हैं, जो हमने नंबर एक पे पढ़ा था। लेकिन ये इंक्लाइंड प्लेन पे जब इसने फेंका तो ये ऊपर की तरफ जाके गिरा। जैसे मान लो आप सीढ़ियां हैं अपने घर की और नीचे की तरफ खड़े हैं और आपने कोई ऑब्जेक्ट फेंका और वो सीढ़ी पे ऊपर जाके वहां पे गिरता है, ऊपर जाके, नीचे नहीं, ऊपर जाके वहां पे गिरता है। तो ये जो आपका मोशन होगा ये होगा आपका नत समतल पे प्रक्षेप्य गति, यानी projectile motion on an inclined plane. मेरे हिसाब से यहां पे डाउट क्लियर हो गया होगा आपका। ओके बेटा, देखो बेटा बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपका, नत समतल पे प्रक्षेप्य गति, तीसरा पॉइंट आपका यहां पे क्लियर है। चलो टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ा, पहले प्रोजेक्टाइल मोशन, क्योंकि बेटा मेरी यही विशेषता है कि मैं जो भी बात करूंगा आपको डिटेल से बात करूंगा, बिल्कुल बेसिक से। वो कहते हैं ना कुछ नहीं आता से सब कुछ आएगा। पहले कुछ नहीं था, पता ही नहीं था प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है। लेकिन अगर आप, आप क्लास रेगुलर कर रहे हो, अंडरस्टैंडिंग पावर आपके पास, आप समझ रहे हो मेरी बात को, मैं क्या समझा रहा हूँ, क्या समझा रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट आपको सब कुछ आएगा। प्रोजेक्टाइल मोशन बताया, टाइप्स उसके एग्जाम्पल बताए, टाइप्स ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन बताया, तीनों प्रकार के प्रोजेक्टाइल मोशन बता दिए। अब हम बात करते हैं नंबर एक, जो बहुत अहम पॉइंट हमारा, जिसकी बात हमने भी पीछे किया था, वो आपका तिर्यक प्रक्षेप्य गति। और पूरी कहानी हमारी यहीं से बढ़ने वाली है। तो तिर्यक प्रक्षेप्य गति के रिगार्डिंग मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट पे। ये जो मैंने आपको कहा था कि एक बॉल को हिट किया जाता है या किसी ऑब्जेक्ट को फेंका जाता है तो ऑब्जेक्ट यूं जाके नीचे गिरता है। आप डायग्राम देख रहे होंगे, किसी बॉल को यहां से फेंका गया है, किसी बॉल को यहां से हिट करके यहां से फेंका गया है, और ये जो बॉल है वो लगातार मोशन करता हुआ अलग-अलग एंगल पे यहां से यहां तक पहुंचता है। ये ऑब्जेक्ट यहां पे पहुंच गया आपका, ठीक है। तो ये जो आपका तिर्यक प्रक्षेप्य गति है, इसको थोड़ा डेप्थ में समझने की जरूरत है। पूरा कंसंट्रेट आपका स्मार्ट बोर्ड पे होना चाहिए, समझिए एक एक पॉइंट पे, क्योंकि यहाँ पे पूरी आत्मा है प्रोजेक्टाइल मोशन की, पूरी आत्मा बसती है इस पॉइंट पे प्रोजेक्टाइल मोशन की, ठीक है। ओके, देखो बेटा ध्यान दीजिए, सबसे पहली चीज, जब इस ऑब्जेक्ट को यहां से फेंका जाता है तो इसका यूनिसल जो आपका इनिशियल वेलोसिटी कंपोनेंट होता है यू होता है। इसको जब फेंका जाता है तो इसका एंगल यहाँ पे थीटा होता है, ये मान लो आप, जो डायग्राम में भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यानी थीटा एंगल पे इसको मैं यहाँ पे आगे बढ़ा रहा हूं।
तो यहाँ पे जो आपके कंपोनेंट, जो आपका ऑब्जेक्ट है जिसको आपने थीटा एंगल पे फेंका है you velocity से, उसके दो कंपोनेंट बन जाएँगे। एक कंपोनेंट इसका ये आपका टेंजेंशियल है you velocity के साथ में, तो एक इसका कंपोनेंट जो यहाँ पर आपको नजर आता है, मैं इसको नीचे लिख देता हूँ you x बराबर you cos theta. दूसरा कंपोनेंट इसका ऊपर की तरफ बढ़ जाएगा, जो हो जाएगा, मैं इसको थोड़ा ऊपर यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको यहाँ से शो कर देंगे, ठीक है। ये हो जाएगा आपका यू वाई बराबर you sine theta, ये इसका दूसरा कंपोनेंट है। वेलोसिटी के दो कंपोनेंट है, जहाँ पर भी अपने को इसकी डायरेक्शन दिखानी होगी वहाँ पे उसका टेंजेंट बना लो, वहाँ पे उसकी स्पर्श रेखा बना लो। ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है। हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी का वर्टिकल, एक एक पॉइंट समझ लो, फिर बात करूँगा मैं सारा थ्योरी पे, फिर आगे बढ़ूँगा, पहले सब कुछ यहाँ क्लियर करूँगा आपका, जरा उसको ध्यान से समझिए। तो एक बार मैं इसको थोड़ा रोक भी लेता हूँ, ये बार बार बदमाशी कर रहा है, मैं इसको थोड़ा रोक लेता हूँ, ठीक है। यस, कहाँ पे रोकना है इसको? रुक गया क्या? रुक गया, हाँ, बहुत बदमाशी कर रहा था काफी देर से, अब इसको मैंने रोक दिया है, ठीक है। अभी ये हाईएस्ट पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट पे बेटा जो आपका वर्टिकल कंपोनेंट था यू वाई, जो आपका वर्टिकल कंपोनेंट था यू वाई, वो तो हो गया आपका zero. Vertical component U Y क्या हो गया है? जीरो। ऊर्ध्वाधर ऊपर की तरफ नहीं जा रहा, लेकिन इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आपका, अगर मैं बात करता हूं, हॉरिजॉन्टल जो कंपोनेंट आपका, हॉरिजॉन्टल जो कंपोनेंट है वो आपका हो गया ये वाला। देखिए अब मेरे पास कलर लिमिटेड हो गए, ये कलर तो आपको दिखेगा ही नहीं, ठीक है, यही रखना पड़ेगा, ये लिमिटेड कलर हो गए मेरे पास। चलो चेक करते हैं, ये दिखेगा, यस, ये कलर हो गया आपका, ये कंपोनेंट आपका u cos theta, u cos theta. क्या बात कर रहे हो सर? यस, हाईएस्ट पॉइंट पे ये इसकी अधिकतम ऊंचाई है बेटा, ये इसकी अधिकतम ऊंचाई है एच, ये आपका एच मैक्सिमम है। हाईएस्ट पॉइंट की बात हो रही है, ये एच मैक्सिमम है जिसका कंपोनेंट you cos theta उच्चतम बिंदु पे, ये यू वाई ऊपर की ओर जीरो। तो हाईएस्ट पॉइंट पे क्या पार्टिकल का वेलोसिटी, ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी जीरो होता है? नहीं, जीरो नहीं होता, हाँ मिनिमम हो जाता है। और वो मिनिमम किसके बराबर होता है? वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ ऑब्जेक्ट, और वो कभी चेंज नहीं होता। वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ ऑब्जेक्ट कभी चेंज नहीं होता, वर्टिकल नहीं, sorry, horizontal, horizontal component of object कभी चेंज नहीं होता, हमेशा कांस्टेंट रहता है। यानी ये जो आपका कंपोनेंट है ये कभी आपका चेंज नहीं होगा, हमेशा कांस्टेंट रहेगा। क्योंकि मोशन ऊपर जाके नीचे आ रहा है, तो मोशन में, मोशन के दौरान वर्टिकल जो कंपोनेंट है, जो ऊर्ध्वाधर घटक है, वो घटेगा फिर वापस बढ़ेगा। लेकिन जो आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, क्षैतिज घटक है, वो कांस्टेंट रहता है। तो हाईएस्ट पॉइंट पे मान लिया आपकी काइनेटिक एनर्जी होती है, मिनिमम होती है, लेकिन उसका कंपोनेंट आपका you cos theta यहाँ पर आता है।
जब अपन यहाँ पे पहुँच जाते हैं तो यहाँ पे इसके दोनों कंपोनेंट फिर से आ जाते हैं। ये you cos theta इस तरफ, इस तरफ आपका you cos theta ही रहता है बेटा, ये कभी चेंज नहीं होगा, और इस तरफ आपका आ जाता है नीचे की तरफ आपका you sine theta, ठीक है। और फिर इसका रिजल्टेंट अपन इधर निकाल लेते हैं इन दोनों के बीच में, लेकिन ये लॉजिक आपको इतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। अब बात आती है एक्सेलरेशन की, क्योंकि मोशन यहाँ पे अंडर ग्रेविटी होता है, यानी गुरुत्व के अधीन गति होती है, और जब गुरुत्व के अधीन गति होती है तो भैया एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कैसे भूल सकते हैं, बिल्कुल नहीं भूल सकते। तो जरा इस पे फोकस करें बेटा, जो मोशन अंडर ग्रेविटी के दौरान जो गुरुत्वीय त्वरण की दिशा की अगर बात करते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है जी, हमेशा नीचे की तरफ लगता है। मैं यहाँ पे इसको दिखा देता हूँ, डायग्राम चेंज कर लेता हूँ एक बार इसका मैं कलर, एक बार मैं चेंज कर लेता हूँ इसका कलर, ये कलर, ठीक है, अब दिख जाएगा ये कलर नीचे की तरफ, ये जी हमेशा नीचे की तरफ होता है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता है। एक सवाल मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया है, कौन सा? Horizontal component of velocity in projectile motion and acceleration due to gravity at highest point, angle, angle between horizontal component of velocity in projectile, projectile motion at highest point and acceleration due to gravity, इनके बीच में आपको एंगल बताना है, जो आपको साफ-साफ नजर आता है 90 डिग्री का होगा जी, हमेशा नीचे की तरफ लग रहा है। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा है क्या मजाक कर रहे हो सर, लिखा हुआ है माइनस का जी, भाई किसको लिखा है माइनस का जी, जरा ये देखना, ए वाई, जो आपका वाई एक्स है ना, अगर अपन ऑब्जेक्ट को ऊपर लेके जा रहे हैं तो ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है तो जी कहां लग रहा है, नीचे लग रहा है, तो उसके लिए जी किसका आएगा, माइनस का। अगर ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है तो जी किसका होगा उसके लिए, प्लस का। तो मैंने पहले देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ए वाई, वो जो माइनस का आपका जी आ रहा है। मेरे हिसाब से एक एक पॉइंट आपका यहाँ से क्लियर होता जा रहा है बेटा, शाबाश। बहुत से बच्चों ने कमेंट में 90 डिग्री आंसर भी दिया है। डाउट बेटा क्लियर है यहाँ से, डाउट क्लियर है बेटा? ओके, यस, ओके। चलो अब मैंने जो बात यहाँ पे आपको समझाई है, इस बात को एक बार मैं इधर क्लियर करने की कोशिश करता हूं, यहाँ पे इसको समझाने की कोशिश करता हूं, वो सारा मैंने वहां से हटा दिया है। अब समझे बेटा इसको, उसकी गति वापस से स्टार्ट होगी, उसको फ्री कर दिया है। अब समझे इसको बेटा ध्यान से, क्या समझाने की कोशिश आपको यहां पर की जा रही है। प्रक्षेपीय गति में वेग का क्षैतिज घटक, horizontal component u cos theta, त्वरण जी, एक्सेलरेशन जी और यांत्रिक ऊर्जा। ओए my God, ये सवाल तो सर आपने बताया ही नहीं है। You cos theta constant रहता है, यस। प्रोजेक्टाइल, ये बहुत खतरनाक सवाल बन गया। वैसे बढ़ाए तो कैसे, प्रोजेक्टाइल मोशन के दौरान क्या कांस्टेंट रहता है, तो हमने सोचा कि कंपोनेंट you cos theta constant रहता है, जो you cos theta यहां पे आ रहा है। अच्छा जी बेटा, जी भी तो कांस्टेंट रहता है, जी भी तो 9.8 ही है, फ्री है वो 9.8। अच्छा, उसके बाद में मैकेनिकल एनर्जी, सबसे अहम सवाल, बहुत तगड़ा सवाल, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ऑब्जेक्ट जैसे ऊपर जाता है यार उसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है तो काइनेटिक एनर्जी घटती है, लेकिन मैं बात करूं उनके टोटल की यानी मैकेनिकल एनर्जी की, तो वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, वो कभी चेंज नहीं होती है। तो एक बहुत ही खतरनाक सवाल, एक बार मैं आपको आपके स्क्रीन मतलब इस पे कमेंट में चाहूंगा कि ये तीनों कॉन्सेप्ट जो मैंने यहां पे बता दिए, तीनों कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में है या नहीं है, कॉपी हो गया या नहीं, तीनों के तीनों याद हो जाने चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपने यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं कि यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वेलोसिटी का u cos theta, acceleration due to gravity g और आपका मैकेनिकल एनर्जी यानी यांत्रिक ऊर्जा कांस्टेंट रहते हैं। एक बहुत ही तगड़ा सवाल हो गया। जबकि अब दूसरा सवाल, क्योंकि ये आपने सवाल प्रैक्टिस किए होंगे, अब क्या चेंज होगा वो समझो। देखो सबसे पहला आपका, जबकि स्पीड भाई मैग्नीट्यूड ऊपर जा रहा है तो मैग्नीट्यूड डिक्रीज कर रहा है, और जब नीचे आ रहा है तो मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है, यानी चाल स्पीड चेंज हो रही है। पहला सवाल स्पीड चेंज होती है। दूसरा वेलोसिटी। सर वेलोसिटी क्यों? भाई डायरेक्शन भी तो चेंज हो रहा है। देखो आप पहले ऊपर जा रहा था, फिर इधर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, तो यार डायरेक्शन भी तो चेंज हो रही है। तो यार मैग्नीट्यूड चेंज हुआ तो स्पीड चेंज हो गया। अगर वेलोसिटी की बात करें तो हम डायरेक्शन की बात कर लेते हैं, यानी स्पीड भी चेंज हो गया, वेलोसिटी भी चेंज हो गया। और अहम सवाल, vertical component of initial velocity, ऊर्ध्वाधर घटक u sine theta, vertical component of initial velocity u sine theta, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे घटता है, और जब नीचे आएंगे वैसे वैसे अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ता है। ये भी एक बहुत अहम सवाल है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, उसके बाद में आगे देखो, आगे देखो मोमेंटम, संवेग, क्योंकि अगर वेलोसिटी चेंज होगा तो मोमेंटम भी चेंज होगा। काइनेटिक एनर्जी ऊपर जाने पे घटती है, नीचे आने पे बढ़ती है। काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी ऊपर जाने पे बढ़ती है, नीचे जाने पे घटती है। गतिज ऊर्जा ऊपर जाएगी तो घटेगी, नीचे आएगी तो वापस बढ़ेगी। स्थितिज ऊर्जा ऊपर जाएगी तो बढ़ेगी, नीचे आएगी तो घटेगी। पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी सभी परिवर्तित होते हैं। भाई मेरे यहां से कम से कम तीन से चार सवाल तैयार हो जाएंगे, तीन से चार सवाल तैयार हो जाएंगे। कौन कांस्टेंट रहता है और कौन चेंज हो जाएगा, सारे के सारे टर्म्स मैंने आपको इंग्लिश में यहां नीचे बता दिए, यहां पर भी एक एक टर्म्स मैंने बोल के बताया कौन कौन चेंज होगा और कौन कौन कांस्टेंट रहेगा। तीन चीजें जो कांस्टेंट रहेगी, u cos theta, acceleration due to gravity और मैकेनिकल एनर्जी। बाकी सब चेंज है आपका speed, velocity, vertical component of velocity, उसके बाद में आपका आ गया momentum, kinetic energy, potential energy.
सभी के सभी चेंज होंगे, सभी के सभी बदलेंगे। मेरे हिसाब से यहाँ से सभी का डाउट क्लियर हो गया बेटा, ठीक है। यस बेटा, याद हो रहा है क्लास के दौरान ही ये सवाल जो मैं बना बना के आपको बता रहा हूं, दिलो दिमाग गुर्दे फेफड़े सब में समझ में आ रहा है, जा रहा है, समझ आ रहा है। मैं यही चीज कमेंट में चाहता हूं, क्योंकि क्लास में आओ और फिर समझ नहीं आया तो फिर मजा नहीं आएगा, ठीक है। यस, क्लास के साथ साथ तैयारी आपकी होनी चाहिए, क्योंकि लाइव क्लास में अगर पढ़ रहे हो तो मजा आ जाना चाहिए, ठीक है। यस, अगला सवाल देखिए, पहला पॉइंट आपका क्या है, इसके रिगार्डिंग बात करते हैं, क्या कॉन्सेप्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग। क्या कॉन्सेप्ट है? प्रक्षेप्य पथ का समीकरण। बहुत से बच्चे इसको स्किप करते हैं कि यार इस इक्वेशन को स्किप कर दें, कोई जरूरत नहीं है, और वैसे इक्वेशन को रट्टा मारने की भी जरूरत है नहीं, लेकिन वो इक्वेशन बढ़ता कैसे है थोड़ा सा उसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे क्या कंसेप्ट है, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी जो है आपका प्रक्षेप्य पाथ है, उसका इक्वेशन क्या होगा। तो भाई इसके लिए मैंने क्या किया है कि कोई प्रक्षेप्य, कोई आपका ऑब्जेक्ट है, प्रोजेक्ट है, उसको हमने प्रोजेक्ट कर दिया ऑब्जेक्ट को क्षैतिज के साथ थीटा एंगल पे। थीटा एंगल पे जब उसको प्रक्षेपित किया तो यू वेग से उसको प्रक्षेपित किया गया, वेलोसिटी you angle theta, वेग यू को दो लंबवत घटकों में वियोजित कर दिया जो हमने पीछे पढ़ा ही है। तो अगर मैं इसको आगे बढ़ता हूं तो यहाँ पे कहानी समझ में आ जाएगी सब कुछ। ये आपका एक्स एक्स है, ये आपका वाई एक्स है। एक ऑब्जेक्ट था यहाँ पे जिसको मैंने थीटा एंगल के साथ, ये डायरेक्शन आप देख रहे होंगे, यू के साथ थीटा एंगल पे इसको रखा गया यहाँ पे, और थीटा एंगल पे इसको प्रोजेक्ट किया गया है, ये आगे की ओर बढ़ रहा है, ठीक है। ये आपका इसका कंपोनेंट है you cos theta और वर्टिकल कंपोनेंट है आपका you sine theta, जो ये कंपोनेंट आ गया, ठीक है। इसकी ये दूरी आपका एक्स मान रहे हैं और ये दूरी आपका वाई मान रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर आप मुझे बताओ इक्वेशन कैसे बनाएंगे? बेटा इक्वेशन बनाने के लिए दो समीकरण बनाने हैं, दो समीकरण बनाने हैं, एक आपका रेंज के लिए और एक आपका हाइट के लिए। रेंज यानी दूरी, और दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। बड़ा आसान कॉन्सेप्ट है। चलो तो इसके दोनों इक्वेशन और हाइट के लिए सेकंड इक्वेशन यूज में ले लेंगे, एच बराबर यू टी प्लस एक बटा दो ए टी स्क्वायर वाला, एक ही जगह जी कर देंगे। तो दोनों इक्वेशन को बनाते हैं, बेसिक से समझिए जरा ध्यान से कैसे इक्वेशन बनाए गए। सबसे पहला इक्वेशन एक्स एक्स के अनुदिश घटक जो कंपोनेंट है you cos theta, और वाई एक्स के जो अनुदिश कंपोनेंट है वो आपका you sine theta, ठीक है बेटा। और मैं एक चीज और बता दूं आपको, यहाँ पे, यहाँ पे एक चीज और बता दूं, मैं एक चीज और बता दूं, ये देखिए क्या बेटा, ऊर्ध्वाधर गति के लिए, वर्टिकल मोशन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा, you sine theta. और जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो मोशन हो रहा है, जो गति हो रही है, उसकी जिम्मेदारी किसकी है, you cos theta की, समझ रहे हो। तो जब वेग ऊपर की तरफ लेंगे तो वहां पे you sine theta लेंगे, और जब वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लेंगे तो वहां पे you cos theta लेंगे, समझ रहे हो। अभी देखिए इसके इक्वेशन बनाते हैं। पहला इक्वेशन क्षैतिज गति के लिए, हॉरिजॉन्टल मोशन के लिए X बराबर u cos theta into T. Sir ये क्या मजाक है बेटा, आप मुझे खुद बताओ, x अक्ष में तय की गई दूरी, ये दूरी कितनी मान ली मैंने, ये दूरी x मान ली, ये यहां से लेके यहां तक की दूरी कितनी बेटा x। तो बेटा दूरी x बराबर क्या होगा, आप कहोगे सर जी चाल गुणा समय, तो भाई x अक्ष की डायरेक्शन में चाल बताओ मुझे। गुरुजी ये रहा u cos theta, तो बेटा ये u cos theta और साथ में आपका टाइम मैंने क्या लगा दिया t, तो u cos theta into T. किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है? नहीं सर जी, बिल्कुल x बराबर u cos theta into T, तो हमने यहां से टाइम t का फॉर्मूला निकाल लिया, हमने यहां से टाइम t का फॉर्मूला निकाल लिया, यानी आपका x बटा u cos theta. Sir जी ये तो बिल्कुल बेसिक सा सवाल था, हमने इक्वेशन बना लिए इसके, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद में ऊर्ध्वाधर गति के लिए अब आएगा मजा, वर्टिकुलर मोशन के लिए, वर्टिकुलर मोशन के लिए, इस वाले मोशन के लिए, अब इस वाले मोशन के लिए क्या निकालनी पड़ेगी, हाइट, ऊंचाई। तो भाई ऊंचाई का कॉन्सेप्ट तो सबको पता है। यहां पे दूरी कितनी है बेटा, ये वर्टिकल डिस्टेंस कितना लिया आपने इस बिंदु पे, मान लो वो दूरी अपने y लिया है, तो मैं इस पे क्या लिख रहा हूं, y बराबर h बराबर ut, u की जगह y x की डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या है, u sin theta into time क्या बेटा आपका t, माइनस, माइनस क्यों लिया, अभी बताया नहीं था पीछे डायग्राम में कि जब वस्तु ऊपर की तरफ जाएगी तो g हमेशा किस में आएगा, माइनस में। तो आपको पता फॉर्मूला क्या था, h या x बराबर ut प्लस या माइनस एक बट्टा दो जी टी स्क्वायर। ये आपका सेकंड इक्वेशन, ये आपका फर्स्ट इक्वेशन। बताओ किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है बेटा यहाँ पे? ये इक्वेशन बना सकते हैं बेटा यहाँ से। अगर मैं इस इक्वेशन को यहाँ पे बनाता हूं, अगर मैं इस इक्वेशन को यहाँ पे बनाता हूं तो बेटा y x की दिशा में दूरी y बराबर, y बराबर ut, बेटा u आपका कंपोनेंट क्या है, u sin theta into आपका टाइम क्या है t, ut माइनस ऊपर की तरफ जा रहा तो एक बटा दो जी और t का वैल्यू t एक बटा दो जी टी स्क्वायर। बेटा ये आपका फर्स्ट इक्वेशन था, ये सेकंड इक्वेशन था। केवल और केवल फर्स्ट का यूज सेकंड में किया गया है। तो बेटा अगर फर्स्ट का यूज सेकंड में करते हैं तो y बराबर बेटा u sin theta, जरा देखना एक बार मैं जादू दिखा देता हूं। t का वैल्यू क्या है बेटा, x बटा u cos theta, x बटा u cos theta, बेटा साइन बटा कोस टेन, u से u कट जाएगा, इसको माइनस एक बटा दो जी। बेटा t का वैल्यू इधर रखो, क्या है इसका स्क्वायर करो, चलो एक्स स्क्वायर बटे में क्या आ रहा है बेटा u square cos square theta. चलो इसको सॉल्व कर दो बेटा, y बराबर क्या आ रहा है देखो, ये साइन बटा कोस टेन, तो x tan theta माइनस एक बटा दो जी एक्स स्क्वायर बटा u cos square theta. अपना काम हो गया। यही हमारा इक्वेशन था समीकरण एक का दो में यूज करके इसको सॉल्व करने का। Full on fire. Thank you बेटा, thank you, thank you, क्या बात है।
शाबाश। अभी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं बेटा। ये आपका फ़र्स्ट इक्वेशन था, बिल्कुल बनाना सिखाया मैंने। ये हमारा सेकंड इक्वेशन था, बनाना सिखाया मैंने। अभी बनाना क्या सिखाया? फ़र्स्ट इक्वेशन को उठाया, टी का वैल्यू उठाया और यहाँ पे पुट कर दिया, और मैंने यहाँ पे पुट कर दिया। बस अभी देख लो नतीजा, एक्स वाई बराबर u sine theta into T, T का वैल्यू माइनस एक बटा दो जी टी का स्क्वायर, तो x square u square cos square theta. चलो उसको सॉल्व करके मैंने ये रख दिया। अरे गुरुजी इसको रट्टा मार लेंगे, नहीं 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 नहीं, रट्टा मारने का कोई जरूरत नहीं है, ये अंडरस्टैंडिंग के लिए है आपके, समझिए इसको, अपने आप आ जाएगा आंसर तो। अच्छा अब यहाँ पे कहने की क्या कोशिश हो रही है भाई, कहना क्या चाहते हो, हैं? वो देखो कहना क्या चाहते हैं, ये इक्वेशन जो है वो रिप्रेजेंट करता है कि प्रक्षेप्य का जो पथ है, जो प्रोजेक्टाइल मोशन है, उसका जो पाथ है वो पैराबोलिक है, यानी उसका पथ जो होगा पैराबोलिक होगा, क्योंकि ये जो इक्वेशन है वो आपका परवलय के समीकरण y बराबर ए एक्स माइनस का बी एक्स स्क्वायर के बराबर है, y बराबर ए एक्स माइनस का b, ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा b और ये साथ में x square, b x square. तो y बराबर a x minus b x square, ये एक प्रोजेक्टाइल मोशन का इक्वेशन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। बहुत ही बढ़िया, क्लियर बेटा? आगे चले बेटा, अगला पॉइंट देखते हैं। दूसरा पॉइंट आपका क्या है? दूसरा पॉइंट आता है हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट यानी उड्डयन काल। ये उड्डयन काल क्या होता है बेटा? अगर जिस ऑब्जेक्ट को जब फेंका जाता है तो वो कितनी देर के लिए हवा में रहा, ये उसका टाइम ऑफ फ्लाइट होता है यानी उड्डयन काल। बेटा अभी न्यूमेरिकल भी कराऊंगा, क्लास के लास्ट में आपकी प्रैक्टिस भी होगी, टेंशन ना लो, ठीक है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट उड्डयन काल का मतलब है बेटा क्या कि प्रक्षेप्य के द्वारा ऊपर जाने तथा उसी तल पे जहां से उसको फेंका गया था उसी तल पे वापस आना चाहिए, ये नहीं यहां से फेंका छत पे जाके टंग जाए, ये थोड़ी ना बात होगी भाई। टाइम ऑफ फ्लाइट का मतलब जिस प्लेन से उसको फेंका गया उसी प्लेन पे वापस वो आए, आके गिरे, तो उसी तल तक वापस जहां से उसको फेंका जाता है गया, वापस आने लगा, टोटल टाइम उसका टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट यानी उड्डयन काल कहलाता है। यानी जिस तल पे उसको फेंका वापस उसी तल पे आने में जितना समय लगेगा वही उसका टाइम ऑफ फ्लाइट कहलाएगा। और बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट हम तैयार करने यहाँ पे जा रहे हैं ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर गति के लिए। क्या सर जी फर्स्ट इक्वेशन लगा दिया? यस। टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला बनाना सिखाता हूं मैं आपको। अकॉर्डिंग टू फर्स्ट इक्वेशन जो आपका मोशन का है उसके अकॉर्डिंग v बराबर u plus A T, याद आपको बेटा? V बराबर u plus A T, याद आया कुछ? यस बेटा, उच्चतम बिंदु पे जब पहुंच जाएगा, जब वो हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएगा, इस बिंदु पे पहुंच जाएगा, तो वहां पे वर्टिकल देखा होगा वो ऊर्ध्वाधर वर्टिकल जो वेलोसिटी का कंपोनेंट है यानी वी वाई, वो कितना हो जाएगा बेटा? जीरो। अच्छा इनिशियल वेलोसिटी क्या था? U sine theta, जहां से उसको फेंका गया था उस टाइम, और माइनस का जी टी, ए की जगह जी, लेकिन वो जी भी किसका? माइनस का। सर फिर से माइनस लिया, क्यों बेटा? ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है, जी हमेशा नीचे की तरफ होता है। तो ये कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पे बन गया, जीरो बराबर u sine theta minus G T या टी बराबर you sine theta बटा जी। बेटा ये टाइम जब ऑब्जेक्ट को यहां से फेंका गया था तो यहां से लेके हमने इसको यहीं तक निकाला है, यानी ऑब्जेक्ट अभी तक हवा में गया है उच्चतम बिंदु तक, यहां से यहां तक जाने का टाइम आया केवल अपने पास टी, क्योंकि अपने यहीं तक तो मोशन लिया था, यहां पे हमने वी वाई को तो जीरो किया है ना, तो अभी तो आधी दूरी तय किया है इसने, ऊंचाई पे पहुंचा है, वापस नीचे नहीं आया। तो ये जो टाइम ऑफ फ्लाइट था ना, इसको चूंकि ऊपर जाने में लगा समय नीचे आने में लगे समय के बराबर होता है, then total time of flight two times, यानी कैपिटल टी बराबर टू टी, यानी टू you sine theta बटा जी। मेरे हिसाब से हर एक बच्चे के दिलो दिमाग में ये फॉर्मूला क्लियर होगा, डाउट क्लियर हो गया होगा बेटा। क्लियर है बेटा? क्लियर है बेटा? साढ़े बारह की क्लास कैसे चालू करें बेटा? साढ़े बारह वाली क्लास प्लस की क्लास होती है, साढ़े बारह से दो बजे तक प्रैक्टिस होती है प्लस की, और दो से साढ़े तीन उनके कॉन्सेप्ट होते हैं, यानी डेढ़ घंटा प्रैक्टिस होती है और डेढ़ घंटा उसी टॉपिक की फिर प्रैक्टिस होती है। ये क्लास होती है प्लस की दोनों, तो उसके लिए आपको प्लस सब्सक्रिप्शन ऑन करना पड़ता है। जिन बच्चों के पास प्लस है, लगभग I think चार सौ कुछ बच्चों ने अभी ज्वाइन कर रखा है, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है उसमें चार सौ पचास के आसपास बच्चों ने ज्वाइन कर रखा है, प्लस का जो ग्रुप है वो, तो काफी सारे बच्चे प्लस पे, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आगे चलते हैं, अब आता है एक न्यूमेरिकल, बहुत इंटरेस्टिंग न्यूमेरिकल है। ये आपका लास्ट कॉन्सेप्ट था, यहाँ पे ये लास्ट कॉन्सेप्ट था। उसके बाद में अपन पहले बात करेंगे एक न्यूमेरिकल की। ये न्यूमेरिकल आपकी स्क्रीन पर आ गया, फटाफट से एक बार इसको सॉल्व कर दे, मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, जल्दी सॉल्व करें बेटा। यस, बहुत ही बढ़िया बेटा, बिल्कुल बेटा सॉल्व करें, मजा आ जाएगा यार, सॉल्व करें बेटा इसको। यस, सर्कुलर मोशन के बेटा मैक्सिमम क्वेश्चन तो मैंने कल प्रैक्टिस करवा दिए सर्कुलर मोशन के, और भी बाकी सारे आपको क्वेश्चन करने हैं, तो जब सर्कुलर मोशन का प्रैक्टिस होगा तो मैं आपको जरूर इन्फॉर्म करूंगा। और वैसे आप टेलीग्राम पे जुड़े होंगे तो आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक क्लास के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा यार, अरे मजा आ जाएगा, सुपर क्वेश्चन आपका। इसको भी गलत करोगे क्या? जल्दी सोल्व करो, भागो मत अपनी समस्याओं से, डट के मुकाबला करो उनका। शाबाश। हम्म, नहीं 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 नहीं, देखो बेटा फटाफट देखो जल्दी से, शायद पहले दिख नहीं रहा था, मैं सामने आ रहा था, बढ़ रहा हूं मैं। देखिए, के गतिज ऊर्जा के एक प्रक्षेप को प्रक्षेप्य गति महत्तम क्षितिज परास प्राप्त करता है तो उच्चतम बिंदु पे इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी। देखो कितने घुमाने की बात हो रही है, मैं डायरेक्ट पूछूं ना आपसे तो आप जवाब दे दोगे, लेकिन थोड़ा सा हलवा बढ़ा के आपको दिया और पता ही नहीं चला कौन सा हलवा है। क्या यार तुम भी ना छोटी छोटी चीजों में फंस जाते हो। ये देखो इसने एक चीज नोटिस नहीं किया आपने, क्या बोल रहा है के काइनेटिक एनर्जी से प्रक्षेपित करने पर जो प्रक्षेप है वो महत्तम ऊंचाई क्षितिज परास, जो महत्तम क्षितिज परास है उसको प्राप्त करता है।
बेटा आप मुझे बताओ यार, मैं सवाल करूं आपसे, वैसे टॉपिक अभी हुआ नहीं है लेकिन फिर भी मैं पूछ रहा हूं, आपको पता होगा। बेटा मैक्सिमम रेंज गेन करने के लिए, पता है सबको, मैक्सिमम रेंज गेन करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट को किस एंगल पे प्रोजेक्ट करना चाहिए, सबको पता है, कमेंट में लिख देंगे 45। ये रेंज के लिए है, प्रास के लिए। अगर मैं हाइट की बात करता हूं, मैक्सिमम हाइट के लिए ये आपका आर मैक्सिमम है, और अगर मैं मैक्सिमम हाइट की बात करता हूं तो ये आपका एच मैक्सिमम होता है, सबको पता है ना। लेकिन इसका लॉजिक अपने को नहीं लेना, ये तो मैं जनरली आपको बता रहा हूं, ठीक है। यस, अब इसके बाद अपन करते हैं आर मैक्सिमम आपको चाहिए, यानी थीटा कितना है सर जी, 45 है। तो फिर तो पूछा ही क्या है, अरे यार मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला डायग्राम बना के बताऊं आपको। इस पॉइंट पे, यहां पे इस पॉइंट पे क्या हो गया बेटा आपका, इस पॉइंट पे जो आपका वेलोसिटी का कंपोनेंट है वो क्या है बेटा, you cos theta. तो बेटा उच्चतम बिंदु पे देखो, वहां पे उच्चतम बिंदु पे हाईएस्ट पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला, चलो मैं यहां पे लिख देता हूं बेटा एक बटा दो भाई काइनेटिक एनर्जी के बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर, लेकिन we square वहां पे हाईएस्ट पॉइंट पे क्या है, एक बटा दो एम वी का वैल्यू क्या है यहाँ पे, you cos theta. लेकिन भैया जी वी का स्क्वायर है तो यू का स्क्वायर भी होगा, कॉस स्क्वायर थीटा भी होगा। तो यार सोल्व कर लो, डायरेक्ट आंसर है यार ये तो मैं सोल्व करके बता रहा हूं आपको। एक बटा दो एम यू का वैल्यू you square आ ही रहा है, कॉस थीटा, अरे थीटा कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस का वैल्यू एक बटा रूट दो, और एक बटा रूट दो का स्क्वायर है, एक बटा रूट दो का स्क्वायर एक बटा दो, यानी इसके आगे मैंने कितना लगा दिया, एक बटा दो। तो पहले वाली गतिज ऊर्जा का कितना हो गया, इसको के डैश लगा दो, यानी के डैश बराबर पहले वाले को के बटे में दो, के बटे में दो मतलब पॉइंट पांच के, आधा हो गया ना उसका। क्या सवाल था बेटा, इन इस तरीके के सवालों को सोल्व नहीं करते हैं, ये मैंने सोल्व करके दिया है, मान के चलिए मैंने चार पांच सवाल ऐसे आपको सोल्व करवा दिए पहले। इस तरीके के सवालों को कभी सोल्व नहीं करना होता है, पता है क्या करना होता है। जैसे मैंने पूछा यहाँ पे राज की बात थी, इसने ये रेंज वाला दे दिया कि रेंज अधिकतम है, तो हमने 45, मैंने कहा आप मुझे आंसर देना कमेंट में, मैंने कहा किसी ऑब्जेक्ट को 60 डिग्री एंगल पे प्रोजेक्ट किया जाता है तो बताओ उच्चतम बिंदु पे गतिज ऊर्जा कितनी होगी। अगर इनिशियल काइनेटिक एनर्जी उसका के है तो बताओ अगर उसको 60 डिग्री एंगल पे प्रोजेक्ट किया जाता है तो बताओ उच्चतम बिंदु पे, हाईएस्ट पॉइंट पे उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। अभी मुझे आप ही कमेंट करके बता दो। मैक्सिमम पर जीरो नहीं होगा सर, भाई मेरे अभी पीछे बता के आ रहा हूं यार, क्लास पूरी नहीं ली बेटा तभी डाउट क्रिएट होते हैं, अभी पीछे नहीं बताया मैंने। हाईएस्ट पॉइंट पे वर्टिकल कंपोनेंट जीरो होता है, horizontal component u cos theta कभी जीरो नहीं होता। तो यहां पे मैंने कौन सा कंपोनेंट लिया है भाई, ये जीरो नहीं होता है कभी, ये जीरो होता है। कौन सा कंपोनेंट है, you sine theta. अभी पीछे फिर पढ़ा क्या बेटा आपने, फिर पीछे पिछले मतलब 50 मिनट से आपने क्या पढ़ा पीछे है? अगर अभी तक वही डाउट आप बना के रखे हो, फिर इतनी मेहनत करवाने के बाद में आप वहीं पे खड़े हो जहां पे पहले थे। बेटा 60 डिग्री पे कितना आएगा बेटा, 60 डिग्री पे साठ डिग्री पे अभी कुछ बच्चे फोर के बता रहे हैं। भाई मेरे, अगर शुरुआत में के है यार, यहाँ पे के है तो क्या यहाँ पे फोर के होगा? अरे शर्म करो भाई, शर्म करो थोड़ा सा, फोर के हो जाएगा, क्या मजाक लगा के रखा है। अरे यार वही चीज, बस ये एंगल देखना था, खत्म बात। कोस साठ, कोस साठ का वैल्यू कितना होता है? एक बट्टा दो, यानी एक बट्टा चार के, खत्म। यही ट्रिक है इसका। थीटा देखो, मैं कहता हूं तीस डिग्री में फेंकेंगे तो कोस तीस का स्क्वायर, रूट तीन बटा दो का स्क्वायर किया, तीन बटा चार के। अरे बेटा यही इसका शॉर्ट ट्रिक है यार, एंगल बनाओ। ये जुगाड़ इसी तरीके से बढ़ते हैं, ये स्पीड यूं ही मेंटेन करते हैं, ये कॉन्फिडेंस यूं ही बढ़ाते हैं। बस फर्क है कि आप उस चीज के बारे में सोचते कैसे हो। बहुत तगड़े सवाल बनते हैं यहां से, डायरेक्ट सवाल, ठीक है। यस, प्रेजेंट लगाइए चार सौ सैंतीस बच्चों ने क्लास में, जबरदस्त न्यूमेरिकल हो रहे हैं, जबरदस्त कॉन्सेप्ट हो रहे हैं, लेकिन प्रेजेंट चार सौ सैंतीस बच्चों की है। बहुत ही बढ़िया बेटा। जिन बच्चों को नहीं पता, ये मेरी क्लासों का टाइम शेड्यूल है, इनका स्क्रीनशॉट ले लिए जो बच्चे अभी पीछे पूछ रहे थे मेरे से। ओके समझ गए सर? तो फिर प्रेजेंट लगा दे सभी बच्चे एक बार जय हिंद बोल के फटाफट से लाइक बटन पे। और ये मेरी क्लासों का टाइम शेड्यूल है, ये टाइम शेड्यूल में क्लासें अपने आप आपका स्कोर गेन होगा, अपने आप स्कोर गेन होगा बेटा, अपने आप स्कोर गेन होगा, इसकी गारंटी मैं देता हूं। ये क्लासें करके देखिए, ये क्लास आपका फ्री है, ये क्लास फ्री है, ये क्लास आपका फ्री है, ये दोनों प्लस की क्लास है, ये क्लास आपका फ्री है, ये क्लास आपका फ्री है। सात में से पांच क्लासें फ्री ऑफ कॉस्ट है अगर आप प्रैक्टिस करो तो। प्लस की क्लासें आपकी होती है, ये यहाँ पे होती है साढ़े बारह से साढ़े तीन तक, तीन, तीन घंटे की क्लासें होती है प्लस की, दो क्लास, डेढ़ घंटा कॉन्सेप्ट, डेढ़ घंटा प्रैक्टिस। जो टॉपिक आपको डेढ़ घंटा पढ़ाया जाता है फिर डेढ़ घंटा उसी का प्रैक्टिस होता है, ठीक है। ये आपकी क्लास है, लेकिन आप एक शेड्यूल से बना के इसको फॉलो करो तब ना, ठीक है। ओके बेटा, thank you so much, thank you बेटा, thank you, thank you बेटा, वेरी गुड, जय हिंद। डाउट क्लियर हुआ? कल इससे आगे कंटिन्यू करेंगे और कल प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है। हो सकता है प्रैक्टिस परसों हो, कल मैं इसके कॉन्सेप्ट फिनिश कराऊं, प्रैक्टिस परसों करवा दूं, तो फिर तीन क्लास हो जाएगी प्रोजेक्टाइल मोशन की। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद। मिलता हूं मैं आपसे अगली क्लास में। हो सके तो अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो, लाइक करना भूल गए, लाइक बटन।